चलिए तो फिर शुरू करते हैं। तो फिर अभी अपन डिस्कस करने वाले हैं compucom software limited को। इनको अभी अभी अपन ने कुछ दिनों पहले ही डिस्कस किया था। इसने अभी अभी 19.97% की लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रैली की है, जो कि अभी उसको 36.05 रुपीज़ पे ला के रखी है। बुक वैल्यू जो है 17.8 रुपीज़ की है। और उसके बाद जो कंपनी है 1995 में इनकॉर्पोरेट हुई थी। compucom software limited जो है वो सॉफ्टवेयर और एजुकेशन के बिजनेस में है ये कंपनी। इनका अपन मैक्स चार्ट बाद में ट्रेडिंग व्यू पे देखेंगे। प्रोज एंड कॉन्स में देखें तो कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी लो है 4.68% का लास्ट थ्री ईयर से। कंपनी कैपिटलाइज कर रही है इंटरेस्ट कॉस्ट पे और कंपनी के डेटर डेज हाई हैं, वो है 200 डेज के। उसके बाद कंपनी का जो है, कंपनी ने गुड क्वार्टर दिया है और कंपनी का जो डिविडेंड पे आउट है वो हेल्दी है, वो है 69.9% का। अब चलते हैं, देखते हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स पे। तो क्वार्टरली रिजल्ट अपन ने पहले भी डिस्कस किए हुए हैं, इनके सारे क्वार्टर प्रॉफिट में थे, जो कि अभी भी ऑफ कोर्स प्रॉफिट में ही है। 3.70 की कोई भी कोई फाइनेंशियल चेंज नहीं हुए, कुछ ही दिनों पहले अपन ने डिस्कस किया है। तो इसमें भी यहाँ 5.22 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट है। अब अगर अपन देखें कैश फ्लो भी 18.36 पॉजिटिव कैश फ्लो है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न में शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अच्छा खासा 71.37% का प्रमोटर होल्डिंग है, जो कि कम हुआ है। ऑल्दो 74.50 था, उसके बाद 2021 के बाद कम हुआ, लेकिन अभी तक 71.37 की होल्डिंग है। एफ आई एस की कोई होल्डिंग नहीं है, डी आई एस की 0.01% की होल्डिंग है, गवर्नमेंट की कोई होल्डिंग नहीं है और 28.63% की पब्लिक होल्डिंग है। अब अगर अपन यहाँ देखें तो लास्ट लेवल्स जो थे वो 29.65 के लेवल थे, उसके बाद अच्छी खासी रैली, अपसाइड रैली हो चुकी है। तो अगर, अब अगर अपन एक नया लेवल बनाना चाहें तो अपन एक पीसफुल लेवल यहाँ पे ट्राई करेंगे। पीसफुल इन द सेंस कि अच्छी खासी रैली हो जाती है तो अपन, जैसा हमारा पहले से सिस्टम रहा है कि जब अच्छी खासी रैली हो चुकी हो तो काफ़ी केयरफुल रहना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि यहाँ से अब सेलिंग आए, लेकिन इस केस में क्या होगा वो अपन ओनली टाइम will tell, है ना। अपना काम है सेफ एंट्री, और अगर स्टॉप लॉस लगता है तो सेफ स्टॉप लॉस, जितना अपन लॉस ले सकें उतने पे स्टॉप लॉस लगे और अपन बहुत ज़्यादा रेकलेस एंट्री ना करें। तो 37.65 के बाद ही कोई भी प्लानिंग एटलीस्ट करना सही होगा। हम उसके बाद ही कोई भी प्लानिंग करेंगे। पहले ही अच्छी खासी रैली इसने अपने को दे दी है, लेकिन फिर भी अपन thirty six point thirty seven point six five, thirty seven point six five के बाद ही कोई मोमेंटम की उम्मीद करेंगे। तो 37.65 बस इसमें इतना ही है। फिर 5 मिनट पे ट्रेल करते हुए चलेंगे, अपना क्वांटिटी का ध्यान रखेंगे। जस्ट बिकॉज स्टॉक सस्ता है इसका मतलब ये नहीं अपन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बाइंग किए। जिन्होंने बाइंग की होगी उन्हें ऑलरेडी प्रॉफिट हो चुका होगा उस लेवल के बाद। पहले जो 29.65 का लास्ट लेवल था उसके बाद अच्छी खासी रैली हुई, तो 37.65 नेक्स्ट है, उसके बाद फिर देखते हैं क्या होता है। चलिए तो फिर नेक्स्ट मिलते हैं। ओके।